Nomenclature of coordination compound. तो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड होते हैं उनको अपने आवेश के आधार पर, कोऑर्डिनेशन स्फीयर पर चार्ज है उसके आधार पर अपने तीन पार्टों में डिवाइड करते हैं। तो नोमेनक्लेचर के लिए अपने को कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है उनको तीन पार्टों में डिवाइड करते हैं। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है उनको आप तीन पार्टों में डिवाइड करो। सबसे पहला है कि यदि समन्वय मंडल पर नेगेटिव चार्ज हो, दूसरा है यदि समन्वय मंडल पर पॉजिटिव चार्ज हो, और तीसरा है यदि समन्वय मंडल पर कोई चार्ज न हो यानी कि न्यूट्रल हो। तो इसे तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक तो ऐसा जिस पर कोऑर्डिनेशन स्फीयर पर नेगेटिव चार्ज हो, एक ऐसा जिसमें कोऑर्डिनेशन स्फीयर पर पॉजिटिव चार्ज हो और कोई चार्ज न हो। तो इसका एग्जाम्पल के तौर पर आपको बताएं, जैसे मान लो कि सी ओ सी एन की सिक्स है, उस पर माइनस चार्ज होता है थ्री का, या फिर एफ ई एफ सिक्स है उस पर भी चार्ज माइनस थ्री होता है, या C R C L six minus three है। तो ये सभी ऋणावेशित है। धनावेशित वाले जैसे मान लो C O N H three six plus three होता है, C R H two O की सिक्स प्लस थ्री होता है, A G N H three की होल ट्वाइस प्लस होता है। ये धनावेशित वाले। उदासीन वालों की बात करें, N I C O four, F E C O five, C R C O six. तो ये क्या है? उदासीन संकुल है, यानी कि इसे नेगेटिव चार्ज कॉम्प्लेक्स कहा जाता है, या इसको अपने ऐसे कहते हैं एम एल एन पर चार्ज क्या है? माइनस एन में है। यहां पर एम एल एन इस पर चार्ज क्या है? प्लस में है। ये एन और ये एन एक जैसे नहीं, एन डैश कह दो चाहिए। और ये M L N N charge क्या है? जीरो है, इस पर कोई चार्ज है नहीं। तो सबसे पहले अपने बात करें ऋणावेशित समन्वय मंडल वाले, यानी कि ऋणावेश संकुलों का आईयूपीएसी नाम कैसे देते हैं। सबसे पहले लिखा जाता है इसमें, यदि ऋणावेश न हो तो ऋणावेश को संतुलित करने के लिए कोई धनावेश लगाना पड़ेगा। जैसे मान लो एन ए थ्री लगा दिया, इस माइनस तीन को प्लस तीन वाला के थ्री जोड़ दिया। तो ये बाहर कोई धातु हो तो सबसे पहले लिखा जाता है कि बाहरी धातु, बाहरी धातु का नाम लिखा जाता है। बाहरी धातु का नाम लिखा जाता है लेकिन संख्या नहीं दर्शाते, का नाम लिखेंगे, संख्या नहीं दर्शाते, इसमें संख्या नहीं दर्शाते। बाहरी धातु का नाम लिखेंगे, उसमें संख्या नहीं दिखाएंगे। उसके बाद में लिखा जाएगा, फिर बाहरी धातु का नाम लिखने के बाद में सबसे उसके बाद में लिखा जाएगा लिगेंड का नाम। तो ये लिगेंड का, लिगेंड का नाम लिखेंगे और लिगेंड का नाम लिखेंगे संख्या दर्शाते हुए। यहां पर संख्या दर्शानी है अपने को, संख्या दर्शाते हुए लिखना पड़ेगा लिगेंड का नाम। उसके बाद में लिखेंगे अपने केंद्रीय धातु का नाम लिखेंगे, सेंट्रल एटम का नाम, सेंट्रल एटम यानी कि केंद्रीय परमाणु है उसका नाम लिखेंगे। सामान्य धातु ही होता है लेकिन कई बार अधातु भी हो सकते हैं, उपधातु भी हो सकती हैं। तो सेंट्रल एटम का नाम लिखेंगे और नाम लिखेंगे वो कैसा नाम लिखेंगे, लेटिन नाम लिखेंगे। लेटिन नाम, लेटिन नाम कौन सा होता है, प्रतीक वाला नाम, क्योंकि प्रतीक है वो लेटिन नाम के आधार पर दिए गए हैं, प्रतीक वाला नाम लिखेंगे। और इसके साथ क्या जोड़ देंगे, अपने एट जोड़ देंगे। एट जोड़ना नहीं भूलना है, लेटिन वाला नाम लिखेंगे, इसके साथ एट जोड़ देंगे। और धातु की ऑक्सीडेशन स्टेट रोमन संख्या में लिखेंगे, यानी कि रोमन संख्या में, रोमन संख्या में ऑक्सीडेशन स्टेट लिखेंगे। रोमन संख्या में ऑक्सीडेशन स्टेट यानी कि ऑक्सीकरण अंक लिखेंगे, ऑक्सीकरण अंक लिखेंगे रोमन संख्या में। और यदि बाहरी धातु नहीं है तो कोई चार्ज पाया जाएगा, चार्ज होगा तो कोई मान लो कि कोई आवेश है, तो आवेश है तो इस लास्ट में क्या लिखना पड़ेगा अपने को, आयन शब्द लिखना पड़ेगा। तो इस प्रकार से अपने क्रमवाइज चलेंगे। ये नाम लिखने का सूत्र होता है, वैसे किताबों में नहीं पाया जाता, लेकिन अपने इस प्रकार से इसी क्रम से चलोगे तो आपका नाम सही होगा। सबसे पहले जैसे मान लो इसका ही नाम लिखना है, बाहरी धातु का नाम लिखेंगे, संख्या नहीं दर्शाते। जैसे के थ्री है तो के थ्री को आप क्या कहोगे, पोटेशियम, बाहरी धातु का नाम हो गया पोटेशियम। ट्राई पोटेशियम नहीं लिखना अपने को, ट्राई पोटेशियम नहीं लिखना, सीधा ही पोटेशियम लिखेंगे। फिर ऋणावेशित लिगेंड फ्लोरो है तो आप इसको फ्लूरो लिखो या फ्लोराइडो लिखो, एक ही बात है, फ्लोरो लिख दो चाहे फ्लोराइडो लिख दो। तो ये संख्या में कितनी है, छह है, तो क्या लिखोगे आप, हेक्सा फ्लोराइडो, हेक्सा फ्लोरो लिख दो चाहे फ्लोराइडो लिख दो। और यहाँ पर क्या, क्या है, एफ ही है, एफ ई को आयरन नहीं लिख सकते आप, एफ ई को क्या लिखोगे यहाँ पर, लेटिन नाम लिखोगे, लेटिन नाम होता है इसका, और लेटिन नाम के साथ एट, तो इसके क्या लगेगा यहाँ पर फेरेट, यहाँ पर लिखना पड़ेगा अपने को फेरेट। और ऑक्सीडेशन स्टेट रोमन संख्या में यहाँ पर लिखनी है, इसके साथ लिखनी है, तो ऑक्सीडेशन स्टेट क्या आ जाएगी, इसकी एक की तीन होती है तो तीन आ जाएगी, एफ ई की ज्ञात करनी है, और इसकी होती है माइनस एक, तो छः की माइनस छः बराबर जीरो, तो एक्स का मान कितना आ गया प्लस थ्री, तो इसकी ऑक्सीडेशन प्लस थ्री है तो थ्री लिख दिया रोमन संख्या में, ये हो जाएगा इसका आईयूपीएसी नाम। इसी प्रकार से इसका आईयूपीएसी नाम देना है तो सोडियम लिखेंगे, ट्राई सोडियम नहीं लिखेंगे, सीधा ही सोडियम लिखेंगे। तो सोडियम फिर हेक्सा क्लोरो या क्लोराइडो, हेक्सा क्लोरो लिखो या क्लोराइडो लिखो, बात एक ही है। और क्रोमियम, क्रोमियम के साथ एट जोड़ देंगे, क्रोमियम, क्रोमियम के साथ एट जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा, क्रोमिएट। और ऑक्सीडेशन स्टेट क्या आ जाएगी इसकी थर्ड, तो ये इसका क्या हो जाएगा, आईयूपीएसी नाम हो जाएगा। यदि लिगेंड दो या दो से अधिक है तो आपको अल्फाबेटिकल क्रम में लिखना पड़ेगा। जैसे मान लो यहाँ पर ऐसा कोई कंपाउंड होता जिसमें सी एन है और इसके साथ सी एन तीन ही है और तीन क्या है, इसके साथ ब्रोमीन है, तो ऑक्सीडेशन अब ये अल्फाबेटिकल क्रम में लिखना पड़ेगा। तो सबसे पहले क्या लिखोगे, तीन ब्रोमीन है तो ट्राई ब्रो ब्रोमो या ब्रोमाइडो, ट्राई क्लोरो या क्लोराइडो, तो ब्रोमो को ब्रोमाइडो लिखो, क्लोरो को क्लोराइडो लिख दो, सॉरी क्लोरो नहीं है यहाँ पर साइनाइड है, साइनाइड है तो साइनो लिखो, तो ट्राई ब्रोमाइडो ट्राई साइनो। अब ब्रोमो पहले क्यों लिखा है, क्योंकि बी पहले आता है सी बाद में आता है, तो जो पहले आता है उसको पहले लिखोगे, बाद में आता है उसको बाद में लिखोगे। दोबारा देखें, ट्राई ब्रोमो, ब्रोमो कहो या ब्रोमाइडो को, ट्राई ब्रोमो ट्राई साइनो, और कोबाल्ट है तो कोबाल्टेट, कोबाल्टेट, और इस पर चार्ज है minus three, cobaltate, oxidation state third हो जाएगी और एक साथ में क्या आ जाएगा, आयन शब्द आ जाएगा, ऑक्सीडेशन स्टेट और साथ में क्या आ गया, आयन शब्द आ जाएगा लास्ट में, क्योंकि इसके ऊपर चार्ज है।
चार्ज कितना है वो नहीं दिखाएंगे, बस इतना दिखाएंगे आयन। सेंट्रल एटम का चार्ज लिखेंगे, उसके आधार पर अपने को पता लग जाएगा। तो ये ऋणावेशित लिगेंडों के लिए दो बातें ध्यान रखनी जरूरी है। एक तो इसमें जो मेटल है, मेटल का नाम लेटिन भाषा में लिखेंगे, लेटिन होता है प्रतीक वाला, नाम के साथ एट जोड़ देंगे। रोमन संख्या को ऑक्सीडेशन स्टेट सभी में लिख, लिखा जाता है, ऊपर चार्ज है तो आयन सभी में लिखा जाता है। और बाहरी धातु की संख्या नहीं दर्शाते, जो समन्वय मंडल होता है यानी मेटल और लिगेंड के अलावा किसी की भी संख्या नहीं दिखाते। सेंट्रल एटम और लिगेंड के अलावा किसी की भी संख्या है वो नहीं दर्शाते हैं। तो इस प्रकार से ये नाम लिख देंगे। यदि कोई डाइडेंटेड लिगेंड या ट्राइडेंटेड लिगेंड या टेट्राडेंटेड पेंटाडेंटेड लिगेंड है, या फिर इस प्रकार का कोई लिगेंड है जिसमें डाई ट्राई टेट्रा पहले से ही है, तो डाई की जगह क्या काम में लेंगे, बिस काम में लेंगे। ट्राई की जगह क्या काम में लेंगे, ट्रिस काम में लेंगे। टेट्रा की जगह क्या काम में लेंगे, टेट्रा किस काम में लेंगे, टेट्रा किस काम में लेंगे। और पेंटा की जगह क्या काम में लेंगे, पेंटा किस काम में लेंगे। और हेक्सा की जगह हेक्सा किस काम में लेंगे। तो इस प्रकार से डाई की जगह di tri tetra penta hexa को bis tris tetra किस पेंटा किस हेक्सा किस, इस प्रकार से काम में लिया जाता है डाई ट्राई टेट्रा की जगह। ये लिख, लिखे जाते हैं तो उसके बाद में ब्रैकेट में लिखा जाता है आगे वाला लिगेंड का नाम, ये भी ध्यान रखना। यानी कि बिस ट्रिस टेट्रा किस पेंटा किस आदि शब्द काम में लिए जाते हैं तो उसके बाद में जो लिगेंड का नाम लिखेंगे वो ब्रैकेट में लिखा जाएगा। तो इसके कोई और एग्जाम्पल भी करेंगे अपने लास्ट के अंदर। तो ये तो हो गया ऋणावेशित लिगेंड हो उसका नाम, ऋणावेशित समन्वय मंडल हो उसका नाम कैसे दिया जाता है। इसके बाद में दूसरे प्रकार का आता है धनावेशित या उदासीन, यानी कि धनावेशित या उदासीन संकुल हो, धनावेशित व उदासीन, धनावेशित व उदासीन संकुल हो, यानी कि पॉजिटिव चार्ज और न्यूट्रल हो, उसका नाम एक, एक ही तरीके से दिया जाता है। उसमें धनावेशित या उदासीन में सबसे पहले बाहरी धातु होती नहीं, उसमें बाहरी धातु नहीं होती, बाहरी अधातु हो सकती है। जैसे या तो क्या होगा इसमें देखो धनावेशित है तो एम एल एन, और यहाँ पर कोई एम डैश बैठा हुआ हो सकता है, सॉरी ये यहाँ पर होगा जो नॉन मेटल ही होगा कोई, क्योंकि मेटल पर चार्ज पॉजिटिव होता है, नॉन मेटल पर चार्ज नेगेटिव होता है। तो सबसे पहले लिगेंड का नाम लिखेंगे, यहाँ पर सबसे पहले लिखा जाएगा लिगेंड्स का नाम लिखेंगे, और लिगेंड्स का नाम लिखेंगे, संख्या है वो दर्शाएंगे, संख्या दर्शाते हुए लिखेंगे, ये बता दिया मेटल और लिगेंड की संख्या दर्शानी होती है। लिगेंड्स का नाम लिखेंगे संख्या दर्शाते हुए, लिगेंड्स दो या दो से अधिक है तो आप अल्फाबेटिकल ऑर्डर में उनको जमाएंगे। फिर इसके बाद में क्या लिखेंगे, फिर लिखेंगे सेंट्रल एटम का नाम। सेंट्रल एटम क्या है, सेंट्रल एटम का नाम लिखेंगे, सेंट्रल एटम का नाम लिखेंगे। और नाम कैसा होगा, यही इंपॉर्टेंट बात है, नाम अंग्रेजी वाला होगा, नाम इंग्लिश वाला होगा, नाम इंग्लिश वाला होगा। इसके बाद में अंग्रेजी वाला नाम, इसके बाद में फिर क्या लिखेंगे, सेंट्रल एटम भी यदि संख्या में ज़्यादा है तो संख्या दर्शाएंगे। उसके बाद में फिर सेंट्रल एटम के साथ ही रोमन संख्या के अंदर ऑक्सीकरण अंक लिखेंगे। रोमन संख्या में, रोमन संख्या में ऑक्सीडेशन स्टेट लिखेंगे। उसके बाद में फिर क्या लिखेंगे, लास्ट में नॉन मेटल का नाम लिखेंगे। नॉन मेटल, बाहर कोई बैठा है, बाहरी, बाहरी अधातु है तो यहाँ पर अधातु, बाहरी नॉन मेटल का नाम लिख देंगे। नाम कोई भी मूलक आयन जो भी है बाहर, उनका नाम लिख देंगे। बाहरी नॉन मेटल या कोई मूलक आयन जो भी है उसका नाम लिखेंगे। नाम लिखते समय उनकी संख्या नहीं दर्शाते, बाहर कितने बैठे हैं अपने को इतना ही बताना है, बाहर बैठे हैं कितने हैं वो नहीं बताते, संख्या नहीं दर्शाते। संख्या धातु और लिगेंड की दर्शाई जाती है केवल, सेंट्रल एटम और लिगेंड की। और बाहरी धातु का नाम दर्शा देंगे। और ये बाहरी, बाहर कोई बैठा ही नहीं है तो इस पर कोई चार्ज होगा, चार्ज है तो आयन दर्शाएंगे, चार्ज नहीं है तो फिर आयन कैसे दर्शा सकते हैं अपने। तो इस प्रकार से बस दो ही अंतर है इसमें। यहाँ पर जो लेटिन नाम था, यहाँ पर लेटिन की जगह कौन सा नाम आया, अंग्रेजी वाला, इंग्लिश वाला। लेटिन नाम प्रतीक वाला होता है, जैसे एफ ई का लेटिन नाम क्या है, फेरस है। और यहाँ पर एफ ई का नाम क्या लेंगे, यहाँ पर एफ ई का नाम आयरन लिखेंगे। यहाँ पर जो लेटिन नाम के साथ एट जोड़ने के बाद में फेरेट कहा था, यहाँ पर फेरेट नहीं कहेंगे, यहाँ पर क्या कहेंगे, आयरन कहेंगे। ये मुख्य अंतर है। यहाँ पर पीबी को प्लम्बेट कहा था, पीबी को प्लम्बेट कहा था, एफ ई को तो फेरेट कहा था, पीबी को प्लम्बेट कहा था। यहाँ पर पीबी को प्लम्बेट प्लम्बेट कुछ नहीं कहेंगे, इस पीबी को सीधा ही बोल देंगे लेड है भैया तू, एल ई ए डी, इसे लेड कहेंगे। यहाँ पर एजी को अर्जेंटेट कहा था, अर्जेंटेट कहा था, एजी को यहाँ पर अर्जेंटेट कहा था। यहाँ पर एजी को सीधा ही सिल्वर कहेंगे, यहाँ पर सिल्वर कहेंगे। यहाँ पर तो इतना मोटा सा नाम लिखने में दुखी हो गए थे, यहाँ पर अपने सीधा ही कहते हैं सिल्वर है भैया। यहाँ पर सोने को एयू को ओरेट कहा था, क्योंकि एट जोड़ने के बाद में और एट कहा था, और यहाँ पर ए जी को सिल्वर कहा और ए यू को गोल्ड कहेंगे, ए यू को गोल्ड सिल्वर, इस प्रकार के। यहाँ पर जो लेटिन वाले नाम थे वो काम में लिए थे और नाम के साथ एट लगाया था, यहाँ पर एट आठ कुछ नहीं, बाकी कोई अंतर है नहीं। वहां पर पहले बाहर थे, बाहर धातु को लिखा था, संख्या नहीं दर्शाई थी। यहाँ पर लास्ट में ही बैठे हैं तो वो लास्ट में लिखेंगे बाहर यह धातु का नाम, संख्या यहीं भी नहीं लिखते, बाकी चीज वही है, बस केवल वहां पर सेंट्रल एटम वाले में दिक्कत थी, यहाँ पर लेटिन नाम के साथ एट था, यहाँ पर सीधा अंग्रेजी नाम है, एट आठ कुछ है नहीं।